दोस्तों World Cup 2019 बेहत पास आते जा रहा है और ऐसे मैं आज किस वीडियों के हम बात करने वाले हैं कि World Cup 2019 के लिए जो पहला मुकावला खेला जाना है टीम इंडिया का साथ मैच नमबर 8 दी रोजबॉल स्टेडियम में खेला जाना है तो इस मैच के लिए टीम इंडिया की क्या Playing 11 रह सकती है किस प्लेयर को यहांपर मौका मिलने वाला है किनको यहांपर Bench पर ही बैठना होगा यह सब आज इसकी वीडियों हम देखने वाले हैं और पूरी Playing 11 को हम डिसकस करने वाले हैं लेकिन वीडियो सुरू करें इससे पहले तो तो दोस्तों अगर आप भी मेरी तर गोलते आँ फ्री लीक्स में लाखो रोपय तक जीत सकते तो फट फट जाईगी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौझूद है नॉश्टर प्रो को डॉलोड कर लीजिए तो वहीं दुस्तों आगे बात करते हैं कि दौन ही टीम की तो वहीं दुस्तों आगे बात करते हैं कि टीम इंडिय की क्या प्लेंग लवन रहने वाली है क्या प्लेंग लवन रह सकती है तो उबनस के तौर पर रोहित सर्मसिखरधवन खेलने वाले हैं इनके बाद अगर मिदेल ओडर में देखा जाए तो नमबर तीम पर विराट कोहली नमबर चार जो सबसे कोंड्रोवर्सी वाला नमबर रहा है जहांपर विजय संकर को टीम में सेलेक्ट किया गया है तो ऐसे मैं नमबर 4 पर विजय संकर खेलने वाले हैं नमबर 5 पर केदार जाधाओ, नमबर 6 पर MS धौनी नमबर 7 पर देखा जाए तो हार्दिक पाइंडिया बात की जाए बॉलिंग डेपार्टमेंट की तो इस्पिनर्स में कुल्दी प्यादो और यजवेंदर चहल खेलने वाले है पेसर्स की बात की जाए तो हाल फिलाल जिस प्रकार से फार्म चल रही है ऐसे में जस्परीद बॉम्रा मुहम्मद समी खेलने वाले है तो दोस्तों ये तो रहने वाली टीम इंडिया की प्लेइंग लवन बॉलिंग कॉम्मिनेशन में हाँपा चेंजर्स हो सकते है तीन पेसर्स के साथ टीम जाना चाहे तो जस्परीद बॉम्रा मुहम्मद समी भुवनेस्वर कुमार है इनके बाद इस्पिनर्स में कुलदी प्यादो युजवेंदर चहल में से कोई एक और उपर आपको रविंदर जड़ेजा को खिलाना होगा तो दोस्तों इस प्रकार से प्लेइंग लवन का कॉम्बिनेशन रहने वाला है पहले मैच के लिए आपकी क्या प्लेइंग लवन रहने वाली है आपके साब से किस प्लेइर को टीम में सामिल होना चाहिए किसको बैंच पर बैटना चाहिए कमेंट बॉक्स में जुरूर बता हैं अगर आपने अभी तक आर्स इंडेटिनमेंट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को जूर से प्रेस कर लीजिए जिससे आपको सभी लेटेस्ट अपडेट्स लेटेस्ट नियूज आपको लगातर मिल सके बन्यवाज